माइन क्राफ्ट बर्दा चेस्ट है वोपी आइटम मतलब हम लोगों को चेस्ट में से ऐसे ऐसे आइटम्स देखने को मिलेंगे जिसके बारे में मैं क्या ही बताऊं तो रहन दो फिर अड़े अड़े गुस्ताओ मत बता देता हूं था बरदास्त करो में भी हमें इंचानेट गोल्डेन अपल या फिर नेदर के चेस्ट को चेक आउट करना यही है आज की हमारी वीडियो में आगे बनने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए और लाइक है मैं 11 पूरा कर देना वरना घर में गुश के मारूंगा चेस्ट हमें सिर्फ दो ही जगह देखने को मिल सकते या तो इस ट्रॉक्चर नाई तो विलेज डूरते हैं पहले तो फाइनली हमें विलेज मिल चुका है और इस घर में चेस्ट है नहीं है और यह रहा इस गेम का पहला चेस्ट तो चेस्ट को ओपेन क आईडी है फिर भी ये लोग ताली नहीं बजा रहे हैं तो अब ओपन करते हैं चेस्ट को और देखते हैं अंदर क्या-क्या माल पड़ा हुआ है अरे वाँ पहले ही चेस्ट से हमें डाइमांड और आइडन के इंचांटेड टूल्स और आर्मर्स मिल गए और क्या ही चाहिए जिंदगी में सोरी सरी माइनग्राफ्ट में जिंदगी में तो बहुत कुछ चाहिए जो आप लोग सायद पूरा करवा सकते हो खेर लूट लेता हूँ पहले वरना खेर अब तो अपने लोग अमीर हो चुके है तो इन वोटन टूल्स को और ये रही इस वर्ल्ड की दूसरी चेस्ट और इस चेस्ट को ओपेंड करने से पहले में एक साइडी बोलना पहल गड़म है राद में बोलूँगा साइडी पहले चेस्ट ओपेंड करते हैं और इस चेस्ट में भी वही समान है जो पिछले चेस्ट में थी और ये रहा गोलम गोलम को मानने की भी परतिकिरिया पूरी कर देते हैं अबे ये तेरा घड़ है साले कितने गड़ीब लोगों की इतना बड़ा बड़ा घड बना रहे और ये एक चेस्ट तक नहीं है खेड बवाते बवाते एक और वीलेज मिल चुका है हमें ये काव तो और भी ज्यादा गड़ीब है स्टाटिंग के दोनों घड़ में वाले इसमें नेदराइट के टूल्स और आर्मर्स और गोल्डेन एपल देना और यह रहा एक और चेस्ट मुझे लग रहा है इसमें इंचांटेट गोल्डेन एपल होगा तो मुझे पता लग्चू कहा है कि यह नल्ले गडी बेरोजगार छपडी भिकमंगे चपल जोर खसी कॉलोनी के विलेजर्स के घर में सिफ डाइमंड के ही टूल्स देखने को मिलेंगे और नेदराइट आरमार ये सब लेने के लिए हमें नेदर वर्ल्ड में जाना होगा तो मिलता हूँ मैं अपसेडिन कलेक करके फाइनली बहुत मेंट करने के बाद नेदर पॉर्टल रेडी है तो चलते हैं वाह कैस पॉन मिला है तो अब मैं तुम लोगों से मिलता हूँ किसी चेस्ट को ढूरनेने के बाद थोड़े दिर टुक जाओ 3, 2, 3 more minutes later बस बस थोड़े देर और 6 and half hours later बस बस मिलने वाला है, थोड़े देर और उग जा 3, 2, 1 थोड़े और बस बस थोड़े देर और उगो मैं पहुंच नहीं वाला हूं 4, 2, 1, 2, 2, 2, 1 तो गाइस मुझे पता लग चुका है कि मेरा नसीब माइनकाफ्ट में भी कुट्टे की ही तरह है सला आधी जिन्दगी बीद गई लेकिन एक चेस्ट तक नहीं मीली मैं जा रहा हूँ अप सुसाइट करने उससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ऐसे ही वीडियो उसको देखने के लिए सब्सक्राइब कर लेना इस घरीब की दूआ लगेगी तरीका है भीक मांगने का